प्रदेश सरकार ने प्ले वे स्कूलों के बारे में नए दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। मसलन इन स्कूलों में तीन से छह साल तक के बच्चों का एडमिशन हो सकेगा। टीचर बच्चों का अनुपात एक बीस का होना चाहिए। स्कूलों का रजिस्ट्रेशन जरूरी होगा, जिसे महिला एवं बाल विकास विभाग की एक टीम के इंस्पेक्शन के बाद मंजूरी मिलेगी। हर साल ये मंजूरी लेनी होगी। पर सरकार के दिशा निर्देशों में इन स्कूलों की फीस और सालाना शुल्क के बारे में कोई जानकारी या विस्तार से जानकारी नहीं दी गई है। आपको haryana के कुछ शहरों में चल रहे प्ले वे स्कूलों की फीस के बारे में बताएं, उससे पहले ये प्रतिक्रिया सुन लीजिए।
प्राइवेट स्कूल में प्ले स्कूल का पहले से ही फीस काफ़ी ज़्यादा है और जब अब बात की जाती है जो उनको ये सब चीज़ें मैंडेटरी करके रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करना पड़ेगा, तो कहीं ना कहीं सरकार को एक मानक भी तय करना चाहिए जो इन इन सुविधाओं के लिए यह फीस होनी चाहिए।
गौरतलब है कि प्रदेश सरकार ने 2020 के सालाना बजट में प्रदेश में 1000 प्ले वे स्कूल खोलने की घोषणा की थी। पहले चरण में 400 स्कूल खुलने थे। फिर मार्च में 2022 में सरकार ने 4000 आंगनवाड़ी में प्ले वे स्कूल खोलने का फैसला लिया कि आंगनवाड़ी वर्कर्स ही इन स्कूलों में बच्चों को संभालेंगी। पर ताजा दिशा निर्देशों में सरकारी आंगनवाड़ी में वैसा इंफ्रास्ट्रक्चर हो ही नहीं सकता।
जो हमने डाटा में 4000 स्कूलों को कन्वर्ट कर दिया आंगनवाड़ी को स्कूल में, आ, लेकिन क्या वह सभी आंगनवाड़ी वर्कर्स एक प्ले स्कूल के शिक्षिका के जैसे बच्चों को शिक्षा दे पाने के लिए सक्षम है? और क्या सभी बच्चे आंगनवाड़ी तक एज ए प्ले स्कूल पहुंच पा रहे हैं? नहीं हो रहा है। अभी भी जो छोटे-छोटे प्ले स्कूल्स खुले हुए हैं वहीं, आ, किसी तरह से फीस का जुगाड़ करके बच्चों को भेजा जा रहा है।
यानी ले देकर लोगों को प्राइवेट प्ले वे स्कूलों का ही सहारा लेना पड़ेगा। अब प्राइवेट प्ले वे स्कूलों की फीस सुन लीजिए। पानीपत जैसे टायर टू सिटी में इन स्कूलों की फीस चार से आठ हजार रुपये प्रति महीना है। गुरुग्राम में छह हजार से बारह हजार रुपये प्रति माह। यानी कुछ जिलों में ये फीस कॉलेज फीस जितनी या उससे भी ज्यादा है। पानीपत, फरीदाबाद, गुरुग्राम, यमुनानगर और सोनीपत जैसे औद्योगिक शहरों में प्राइवेट सेक्टर में हजारों लाखों पति पत्नी मध्यम श्रेणी की नौकरी करते हैं। चालीस से पचास हजार रुपए महीना कमाने वाले दंपति क्या प्रति माह हजारों रुपए प्ले वे स्कूलों की फीस दे सकते हैं? जरा सोचना जी, फिर बोलना जी। सहयोगी श्रीनिवास के साथ Devendra Kathoria, total news, Panipat bureau.